चार हाथ 24 गज अंगुल अश्ट प्रमार ता उपर सुल्तान है मच्चू को चौहान जूठे एक किताब लिखी गई और उसमें सिनेमा बना दिया और इतिहास बदल दिया छोड़ दीजिए कुछ चीजों को वो नहीं सुधरेंगी लोग कहते हैं इतने संगठन हो गए अरे सदियों की भूकी नसलें दोनों हाथों से खाती जब एक ओपन एक्जाम हुआ और EWS का बैसाखी भीक उन लोगों को मिली तो शिडूल काश्ट वाले लोगों से 20 गुना नीचे मेरिट मिनकली ऐसे जमूरों ने हमारे लोगों को अपमानित किया है जूठा OBC प्रधान मंत लागो करेगा हमारी यह मांगोनी चाहिए और इस मंच पर यही मांग है उसने आपके बच्चों की सिक्षा को हमेशा हमेशा के लिए उन्हीं अमबानी और अडानी के मीजी हातों में बेच दिया है और हमारे और आपके बच्चों को अब कोई सिक्षा नहीं मिलने वाली है इस देश के वंचित शोशित कमेरा लोग दिल्ली में इकटा हुए हैं वी दे पीपल पैगाम के इस मंच पर इस आयोजंद में वो माहौल वो देश की हालात बहुत मुश्किल और चुनोतियों भरे हैं जिन वजहों से जिन रास्तों से चल कर हमारे जैसे लोग देश के गाओं से निकल कर यहां तक पहुँचे वो रास्ते बंद किये जा रहे हैं मगर ऐसे वक्त में जब चारों तरफ निराशा का माहौल हो लोग यह सोच रहे हों और आपस में बात कर रहे हो कैसा लगता है कि बालू की तरह हमारी हाथ से हमारा हाथ का धिकार हमारी एक जुटता फिसलती चली जा रही है और हम उसे रोक नहीं पा रहे है मुझे दिलने के रामलिला मैदान का ये मंच एक उम्मीद की तरह नजर आ रहा है कि तमाम तरह से अलग अलग जिने समझा जाता है वो बहुजन वंचे शोषित समाज के लोग इस सभागार में इस मंचपर और इस पंडाल के सामने इकटा हो गए हैं मुझे यहां से भी एक उम्मीद की रोशनी नजर आ रही है इसलिए मैं निराश होने की बजाए उम्मीदों से अपनी बात शुरू करता हूँ उम्मेद सभेरे की जिसके रोशनी यहां जो तीन आदम कद मूर्तियां खड़ी है वो यूँ तो मूर्ति है डॉक्टर अमबेटकर महात्मा जोतिबाफूले सावित्रिबाई फूले की और 6-7 दिसंबर का दिन जिस दिन डॉक्टर अमबेटकर को वो लोग भी मजबूरी में ही सही याद करते हैं जो अपने दिल में गोट से गोलवलकर और हेटगवार को रखते हैं आप अपने पुर्खों के उस कद को महसूस करिये जिनने पहले नजर अंदाज किया गया मुल्क के आजादी के बाद उन पर किताबें नहीं छापी गए इस देश में उन पर कुछ पढ़ने के लिए किताबें नहीं मिले विश्विद्यालियों में शोध नहीं हुआ गोया बात नहीं करेंगे तो डक्टर अम्बिट कर खत्म हो जाएंगे फूले खत्म हो जाएंगे बिरसा मुंडा का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा मगर आज मैं इस बात को पूरी जिम्मदारी से कहना चाहता हूँ कि इस मुल्क के किसी भी कौने में हक हुकुक के लिए कोई भी आवाज अगर उठती है तो उन आवाजों में प्लडा सोत के रूप में भारत के सम्धान के साथ बिरसा फूले अमबिट कर और पिरियार एक नजीर एक उदाल बन करके हमारे सामने है मिटाने वाले मिट गए और आज उम्मीदों का नया सूरज हमारे सामने ये बात बिल्कुल ठीक है कि जितनी आबादी हमारी है जितना हक मौका हमारे पास है उससे तो इस मुल्क के हुक्मरान इस मुल्क के वंचिशोशित कमेरा लोगों को होना चाहिए था लेकिन अफसोस मैं तो दिल्ली विश्व द्याले में पढ़ाने वाला एक ठेके पर प्रोफेसर हूँ अब इस समय ठेके की बात क्या करना जब इस समय इस देश में ऐसे लोग प्रधान मंत्री बन जाए जिन्नोंने इस देश को ये भरोसा दिया था कि वो बेच रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं सवगंद मुझे इस मिटी की मैं देश नहीं बिकने दूँगा और जब वो प्रधान मंत्री बन जाए तो एक एक करके उन सारी चीजों को बेच दिया नीजी हतों में जो इस देश ने सतर साल में कमाया था जैसे तैसे भी कमाया था उसे चाय बेचते देश में किसी ने नहीं देखा मगर देश बेचते इस देश के हर लोग देख रहे हैं फिर भी ये मुल्क के आवाम खामोश है मुझे अफसोस है इस मुल्क के लोगों के उपर कि उसने धोखा दिया जूट बोला इस देश ने बहुत बुरे प्रधान मंत्री देखे मगर इतना जूटा प्रधान मंत्री इस देश में कोई नहीं हुआ था खुले आम जूट बोलना और वही जूट बोला था उस प्रधान मंत्री ने कि मैं आज इस देश का प्रधान मंत्री तब बन पाया जब बाबा साब और उनका संविधान था अरे भाई अगर तुम बाबा साब की वज़े से प्रधान मंत्री बने तो बाबा साब के सपनों का भारत बनाते बिर्सा और फूले के सपनों का पेरियार के सपनों का भारत बनाते तुम तो जुबान पर डक्टर अंबेटकर को रखते हो बिर्सा फूले को और दिल में गोटसे और गोलवलकर का भारत बना रहे हो आज जब हम यहाँ बात कर रहे हैं इस देश में राजे सभा में शीत का लिंसत्र शुरू हुआ है और आजी सदी का सबसे जूटा प्रदान मंत्री संसद में खड़े होकर बोल रहा है यह देश अब अमरित काल की तरफ जा रहा है एक नया सवेरा है मैं उससे यहां राम लिला मैदान से यह सवाल करता हूँ किस बात का सबेरा और किस बात का मरित काल क्या इस मुल्क का इस बात के लिए विचार नहीं करना होगा कि आजादी के 75 साल बाद जब तुमने इस देश के लोगों को गुमराह करने के लिए हर हाथ तिरंगा हर घर तिरंगा 2022 तक सब को घर दे देंगे तमाम तरह के जूठे वादे किये बुलट ट्रेन चलाएंगे दो करुण रोजगार देंगे 15 लाख रुपए देंगे हवाई चपल वाले को हवाई जहाज में उड़ाएंगे और ऐसा करते करते उस बेचने वाले ने सबसे पहले सपनों को बेचा और उसके बाद एक-एक करके आपके हग अधिकार की जगहों को बेच दिया तो किस बात के तुम प्रधान मंत्री और कौन सा ये नया भारत है मेरा सवाल ये हमी को दर्या पे जाने से रोकने वाले हमसे ही पानी का हिसाब मांगते हैं आज तक तो कभी आपने इन तालीमी इदारों में देश के विश्विद्यालियों में बहुजनों को पहले आने से रोका मैं एक ही विश्विद्यालियों पर बात करूंगा कि इस पूरी वंचना में सबसे ज़ादा भूमिका भारत के संविधान के कमजोर किये जाने की कैसे है और चुब कि विश्विद्यालियों में सबसे पहले तो हमारे लोगों को आने नहीं दिया डक्टर अंबेटकर हो, फूले हो, पिर्यार हो इन सबने जो सबसे महत्पून लड़ाई लड़ी थी कलम और किताब की लड़ाई लड़ी थी कि अगर पीडियों को कलम और किताब हाथ में पकड़ाएंगे तो वो किवल अपना मुस्तक्बिल है नहीं इस मुल्क का मुस्तक्बिल बदल कर रख देंगे आये कुछ लोग विश्विद्यालियों में रिजर्वेशन तो 1997 में हार एजूकेशन में आया मंडल का दौर आया तो मंडल का विरोध करने वाले इन विश्विद्यालियों मीडिया घरानों और देश के बड़े-बड़े संस्थानों में बैठे एलीट परकाष्ट लोग जो अंग्रेजी बोल करके सोचते थे कि भारत एक डेवलपिंग कंट्री है उन्होंने आपके बच्चों के आरक्षण का विरोध किया था अभी एक वीडियो अभी वाइरल हुई पटना का एक जजज अब विडमना देखिए एक दिन दो दिन पहले की वीडियो है कि वो जजज जब ये कहता है कि भाई कैस सबके घर पे बुल्डोजर चला दोगे कानून का राज नहीं है क्या तो वो जजज इस देश के तमाम प्रगश्चील लोगों को बहुत पसंद आता एक नायक बनका है कि चलो भाई सारे जजज बिके नहीं हैं सारे कोलिजियम से आकर कि अपने रिष्टधारों को जजज बनवा करके सरकार की हां में हां मिलाकर न कुछ जज अच्छे भी हैं जो अच्छा फैसला सुना रहे हैं सबने सर आखों पर बिठाया और जब उसी जजज की एक विडियो आई कि एक व्यक्ति जो सामने खड़ा है उसके उपर वो पटना हाई कोट का जजज कहता है क्या भाई आरक्षण से आये हो क्या और उसके ब हम लोग यह शिकायत करते हैं अपने गाहों के लोगों से कम पढ़े लिखे लोगों से कि उनको पढ़ने का मौका नहीं मिला तो वो पाखंड में बजी हैं वो कावर्ड हो रहे हैं वो अंदविशास में जी रहे हैं और जो पढ़ लिख लेंगे तो समझदार बन जाएंग इस जज को जो जज बनाए पता नहीं कोलेजियम से ही बनाए किसी की रिक्मेंडेशन से बनाओगा वो इतना पड़लिक करके उस ओदे पर बैठ कर जब आरक्षण का मजाग बना सकता है तो कल बना करिये एम से लेकर के देश के बड़े-बड़े केंदरे विश्व द्यालियों में आरक्षण पर कितना अपमान जलील हुआ होगा आपके अपने समाज का एक एक शक्स जिसको मेरिट के नाम पर दुद्कारा गया जब इस देश में करोणों रुपए दे करके कोई डॉक्टर बना तो उस पर कोई चुटकुला नहीं बना कि इसने सीट खरीद करके डॉक्टर बन करके पेट में चैची छोड़ दी हो लेकिन अगर कोई आरक्षण से डॉक्टर बना तो लोगों ने मजाग बनाया है तो वह सारे चुटकुले बंद हो गए यह कौन सा देश है बाई और मेरिट की बात करने वाले उत्तर प्रदेश में एक वैकिनसे निकली उस वैकिनसे में शेडल काष्ट की मेरिट जाती है कटाफ 35 नंबर और EWS की मेरिट जाती है कटाफ 3 नंबर यानि जो मेरिट वारी थे मुखस से जायते ब्रामण अबाहुर नाम छत्रिया जो मेरिट के नाम पर आरक्षण वालों को गाली देते रहे जब एक उपन एक्जाम हुआ और EWS का बैसाखी भीक उन लोगों को मिली तो शेडल काष्ट वाले लोगों से 20 गुना नीचे मेरिट मिनकली ऐसे जमूरों ने हमारे लोगों को अपमानित किया है और इसलिए मैं किवले एक गुजारिश करने आपके बीच माया हूँ इन नकली लोगों से डरने की ज़रूरत नहीं है ये जूटे लोग हैं जो इस देश के 48 केंद्रे विश्व विद्याले तो इस समय हैं इस देश का प्रधान मंत्री जब चुनाव लोने जाता है तो कहता है कि मैं OBC मा का बेटा हूँ OBC लोग मुझे वोड़ दे और दे भी रहे होंगे बहुत सारे OBC लोग मैं तो उसे एक सवाल पूछता हूँ हर मंच से जाकर सवाल पूछता हूँ चलो छोड़ दो OBC होने के बाद भी हम तो तुमसे उम्मीद भी नहीं करते कि तुम चत्रपति शाहु जी महतमा जोतिबा फूले सावित्री भाई फूले और डक्टर लोहिया और तमाम लोगों को जानते होगे हम तो तुमसे उम्मीद भी नहीं करते क्योंकि मेरे इसी भी कोने मर जाकर तुम कहते हो कि तुम OBC हो तो इस देश में प्रधान मंतरी रहते हुए तुमने आठ साल में एक बार भी मंडल कमिशन का अगर नाम लिया हो तो मुझे बताओ तब मैं मानूंगा कि तुम असली OBC हो ये गोट से गोलवलकर और हटगवार के वारिस जब मौका मिलता है तो 80% हिंदू एक हो जाओ कहते हैं और जब वोट लेना होता है तो OBC नाम लेते हैं मंडल कमिशन आया तो मंडल के विरोध में कमंडल आने वाले लो compelled कोन थे मंडल किसके लिए आया था बाई है और इसके मंडल के विरोध में सरकारे गिर गरीये राम लिला म इतिहासिक है, बहुत बड़े-बड़े लोग यहां पर बैटे हैं, बहुत अनुभव हैं, हमारे जैसे लोगों के पास क्या है? दिल में जो है वही जबाँ पर है और कोई खास बात नहीं हमें, इसलिए हम यहां सच बोल रहे हैं, और ठेके पर प्रफसर होने के बाद भी हम कि इतना बोलने के बाद कोई प्रोफसर की नौकरी क्या ही देगा जब जंडे वालान से तैं हो जाए कि वाइस चांसलर कौन बनेगा तो हमको पता है कि हमारा सच क्या है लेकिन मैं केवल इसलिए ये बात बोलता हूं कि मैं इस मंच पर खड़े हो करके भी वही सच दोहरा रहा हूं कल ता 6 दिसंबर और अपने पुर्खों को याद करते हुए कह रहा हूं अगर इस देश में भारत का संविधान और मंडल कमिशन न होता तो मैं आज आजमगर जैसे गाउं में जाकर जिले में कहीं भैस गाये चरारा होता मैं इस देश के केंदरे विश्वदयले दिल्ले विश्वदयले में प्रोफसर कभी नहीं बन पाता तो अपनी मेरिट के दम पर तो यहां तक आ गए और अब तुम्हारे भरोसे भीख मांग करके या जंडे वालान में घुटने टेक करके तो नौकरी मांगने नहीं जाएगे बहुत सारे लोगों को नौकरी मिल गई बहुत सारे लोग S.C.S.T.O.B.C. घरों के वाइस चांसलर बने बैठे हैं बड़े बड़े पदों पर हैं मगर मैं याद करता हूँ कि बड़े बड़े पर्मानेंट लोगों को कोई नहीं जानता बड़े बड़े ओहदे पर मिनिस्टर और बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट को कोई वो सम्मान नहीं देता जो मुझे और इस मंच पर बैटे हुए संगर्श करने वाले लोगों को सम्मान मिलता है मुझे उर्जा केवल इस बात से मिलती है ऐसे लोगों के बीच आकर के मिलती है कि हम जब आँख मंद करें तो इस बात का अफसोस नहो कि जिस सीड़ी पर चल कर हम संविधान और मंडल कमिशन से होकर यहां पहुँचे हमारी आथों के सामने जब उन सीड़ियों के एक एक डंडे तोड़े जा रहे थे तो हम खामोश नहीं बैटे थे हम बोल रहे थे हम जानते थे और यह सवाल पूछ रहे थे कि देखो इस देश में हिंदू के नाम पर एक जूट फ्यलाया गया कोई हिंदू नहीं है भाई अगर हिंदू है तो पहला हिंदू वो जिते इंदर मेगवाल क्यों नहीं था जिस बच्चे को मठका चूने पर मारा किसी मुसलमान ने नहीं मारा इंडर मेगवाल को किसी मुसलमान नहीं मारा रोहित वेमुला पाल तरवी को किसी मुसलमान नहीं मारा और ये नमूने टीवी पर बैठ कर विकी हुई मीडिया और विके हुई अखबार से कहते हैं कि इस देश के हिंदुओं एक हो जाओ तुम्हारे मुसल्मानों से तुम्हें खत्रा है मैं आपसे केवल एक गुजारिश करने वाला हूँ और वो सब आप जानते हैं मंडल कमिशन के खिलाप अंदोलन करने वाला मुसल्मान था क्या जब हाई रेजोकेशन में 2006 में मंडल पार्ट्टू लागू हो रहा था तो उसका विरोध दिल्ले विश्ट्याले जेनियू और एंस में खड़े होकर मुसल्मान कर रहे थे क्या अरे बैं मंडल का लाप आरक्षण का लाप इस देश के उनी स्सेश्टी ओबीसी कोई तो मिलने वाला था तो मंडल के विरोध में कमंडल कौन लेके आया मंडल के विरोध में रत्यात्रा कौन लेके चला और इसलिए आज भी कह रहा हूँ अगर इस देश का प्रधान मंत्री ओबीसी है 27 कैबिनेट मिनिस्टर इसने ओबीसी बना दिये तो एक बात बताओ प्राइवेट सेक्टर में आरक्षड प्रोनती में आरक्षड यानि प्रमोशन में रिजर्वेशन एजूकेशन रिफॉर्म, लेंड रिफॉर्म, वित्ती निगमों के स्थापना ये सारी तो मंडल कमिशन के रिक्मेंडेशन है एक जूठा OBC प्रधान मंत्री अगर आज भी सच्चे में डक्टर अंबेटकर और मंडल को याद करता है तो आज यही गोश्रा करें कि जाती जन्गर ना कराएगा और प्राइवेट सेक्टर में भी रिजर्वेशन लागू करेगा हमारी ये मांग होनी चाहिए और इस मंच पर यही मांग है पुरा देश को बेच रहा है पुरे देश को बेचते बेचते कभी मां के साथ तस्वीर कभी एम्बूलेंस निकल रही है भाई उसके गाड़ी को वर्टेक करते हुए देखा होगा आपने SPG की सेक्योर्टी में कोई गाड़ी नहीं गया सकती एम्बूलेंस जाती है जिसमें कैमरा लगा होता है वोट डालने जा रहे हैं तो वहाँ पर रहली कर रहे है पुरे देश को एक हैपनोटाइज कर लिया है पता ही क्यों कर लिया है क्योंकि उसे पता है कि इस देश के 90% कमेरा लो अभी भी अपने बच्चों के भविश की चंता नहीं कर रहे है और या अगरी गुजारिश मेरी है बहुजन अंदोलन में तमाम खामिया होंगी मैं इन खामियों को गिनाने के लिए इस मंज का इस्तेमाल नहीं करूँगा हम उमीद की रोशनी की तरह क्या देख सकते है अब सब कुछ बेचने वाले लोग सब कुछ को खत्म किया जा रहा है तो आपके बस बचाने के लिए क्या है कोविड में जब सारे सरकारी अस्पताल जान बचा रहे थे प्राइवेट अस्पताल बंद थे फिर भी एक कर सरकारी अस्पतालों को बेच दिया बी एस एनल बेच दिया रेलवे बेच दिया स्टेशन बेच दिया एक एक करके सारी चीज़ें बेच दिया है यह वी द पीपल के लोग एक सवाल पूछते हैं कि भाई ठेके में कोई reservation क्यों नहीं है इस देश के 90% लोगों के पास 90% जमीन क्यों नहीं है और आखरी चीज़ उसमें जोड लीजिए नई सिक्षा नीती के चलते 2020 में जो नई सिक्षा नीती आई उसने आप के बच्चों की सिक्षा को हमेशा हमेशा के लिए उनी अंबानी और अडानी के नीजी हातों में बेच दिया है और हमारे और आपके बच्चों को अब कोई सिक्षा नहीं मिलने वाली है ये इस देश में हो चुका संविधान बचा रहेगा संविधान दिवस के दिन कितना भी बड़ा जूटा प्रधान मंत्री हो कितना भी कोई रबर स्टांप कोई भी मंत्री विधायक बना दिया जाए वो संविधान की शपत लेंगे संविधान के अंदर के जितने अधिकार हैं वो खत्म कर दिये गए और यसलिए नई सिक्षा नीती आप गाओं में जाकर देखिए सरकारी स्कूलों में किनके घरों के बच्चे पढ़ते हैं सबसे ज़्यादा 90% कमेरा लोगों के घरों के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं जहां नहीं इमारत हैं न सिक्षक हैं तो सिक्षक की जरूद नहीं है और सेलिबस बन रहा है नया नया कुछ दुना बाद आप किताब में पढ़ेंगे जैसे सिनेमा बन रहा है पता है ना कुछ जिए टीवी एक्टर सिनेमा के एक्टर विमल पानमसाला दाने में केसर का स्वार और कभी ना अपने गुटका खाते हैं ना अपने बच्चों को गुटका खाते खिलाते हैं और पूरे देश के लोगों को गुटका खिला रहे हैं पानमसाला खिला रहे हैं कि नहीं वैसे ही उनके घरों के बच्चे अशोका, गलगोटिया एमिटी, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटीज में पढ़ते हैं और आपके बच्चों के लिए जो डी यू, जेन यू, जामिया इन विश्वद्यालियों में जहां कि नाम मात्र के फीस थी पहली पीडी के हम लोग आए और पूरे विश्वद्यालिया को बेच दिया हमारे बुश्पुरी में कावत है खेलब न खेले देब, खेलब बिगारब अब जो हमारे जो जो रिजर्वेशन का विरोध किया नहीं रोग पाए पहली पीडी के लोग प्रोफसर बन गए नहीं रोग पाए पहली पीडी के लोग आकर के इन विश्वद्यालियों में खड़े होकर 13 पॉइंट रोष्टर का विरोध करते हैं भारत बन करते हैं नहीं रोग पाए जब नहीं रोग पाए तो पूरे विश्वद्यालियों और स्कुलों को अंबानी अडानी का तो बेच दिया ऐसलिए वंचिस शोषित का मेरा लोगों मुल्क के 90% आवाम मैं आप से केवल एक गुजारिश करने आया हो अधिक्तम सहमती मत बनाईए उनके लोग आपके बीच में आते हैं और कहते हैं OBC का सारा हग इन तीन जातियों ने खा लिया इसलिए तुम हमारे साथ आओ शेडूल काश्ट में सारा हग इन जातियों ने खा लिया तुम हमारे पास आओ अरे भाई आज़ दस्ताल हो गया उधर गए एक बार देख लो लाठी और जेल के अलामा कुछ मिला क्या कुछ मिला क्या अरे भाई 100 रुपिया लीटर पे टॉल बिकेगा तो केवल मुसल्मान खरीदेगा कि उसमें स्थे अश्टी ओबीसी भी खरीद रहा है अगर 200 रुपिया लीटर पे टॉल और सरसो का तेल 1200 रुपिया पे जो LPG गैस महंगाई, बेरोजगारी करूणो करूण लोगों के रोजगार चले गए सिख्षा के तालीमी इदारे बरबाद कर दिये गए तो हमारे भी बच्चे मारे जाएंगे न तो ये जो दुश्मन हमारे बीच से हमारे सामने खड़ा किया जाता है और हमारे लोग हमारे दुश्मन बन जाते हैं इन बारिशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज कच्चा तेरा मकान है कुछ तो लिहास कर और मैं उम्मीद की तरह अपनी बात को ख़त्म करूँगा केवल यही कि माना कि स्याह रात नाम लेती नहीं धलने का यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का मीडिया बिग गई थी तो ये बहुजन समाज के लोगों ने अपनी जबान को अख़बार और अपने हाथ में कलम और यूटूब चैनल का एक वीडियो बनाने का जिम्मा लेकर के में इस्ट्रीम मीडिया को दोयम दर्जे का बना दिया और घर घर अपनी आवाज बुलंदी से पहचान रहे गाओं में हम जाते हैं तो लोग हमसे कहते हैं कि साब आपको सुनते हैं तो बड़ी हिम्मत मिलती है सच कहें तो हम तो डरे हुए लोग हैं जब हमारे गाओं में कोई ब्यक्ति मुझसे कहता है जिसे मैं नहीं जानता कि आपकी वो पाठशाला मैंने सुने थी मुझे हिम्मत मिल जाती है कि बाबा साब के समय तो बड़ी मुश्किल से जनता प्रबुद भारत मुक नायक निकालना पड़ा बंद हो गया अखबार फूले साब का अखबार बंद हो गया अकेले थे ये लोग लड़कर हमें यहां तक पहुचा दिया आज इतने लोग खड़े हैं और इस मंच को देखिए बहुत अरसे बाद दिल्ले में इतना बहुरंगी, समावेशी और ताकत का मंच बना है मैं यहां एक उमीद की तरह एक बात कहकर जा रहा हूँ बाबा साहब की मूर्तियां बनवाने वाले जोर से जैभीम बोलने वाले आपको जूट बोल करके आएंगे ताकि गोट से गोलवलक और हेटगवार के संग के भारत को बना ले जाएं उनसे सजग रहीएगा और उनसे एक बात कहिएगा तो मूर्तियां बना रहे ह identifying तो डक्र अमबेटकर का एच्छी बात है अरे भाई इस देश में सबसे दा मूर्तियां अगर तोड़ी गई तो उब भी डक्र अमबेटकर की थी क्या मूर्ती तोड़ने से डॉक्टर अम्बेटकर का कोई नुकसान हुआ तुमने एक मूर्ती तोड़ी और दस नए अम्बेटकर के वारिस खड़े हो गए और आज ये अम्बेटकर के सपनों का भारत बनाने के लिए सिख्षा बचाने के लिए रोजगार बचाने के लिए सोचाले और देवाले की राजनीत का एक ही जवाब है स्कूल, कॉलेज और विश्विद्याले बचाओ, अपने आने वाली पीडियों को बचाओ सिख्षा और रोजगार को बचाओ वरना इतिहास बदल दिया गया है सिनेमा बन रहा है न कि मुहम्मद गोरी को प्रित्विराच चोहान ने मार दिया था चार हाथ 24 गज अंगुल अश्ट प्रमार ता उपर सुल्तान है मच्चू को चोहान जोटे एक किताब लिखी गई और उसमें सिनेमा बना दिया और इतिहास बदल दिया कल को सेलिबस में पढ़ाया जाएगा कि एक आदमी जब बच्चमन में बहुत छोटा था तालाब में भगवा जंडा दूबरा था तालाब में कूद गया वो बच्चा भगवा जंडा को ले आया और मगरमच के बच्चे को भी बगल में दबा कर ले आया कुछ दिन बाद वो बच्चा भीक मांगने चला गया रेलवेश टेसन पर चाय बेचा 35 साल तक तपस्या किया उसके बाद भारत का प्रधान मंत्री बन गया 10 लाग का सूट पहना करोणों रुपए के जहाज में चलता है लाखों रुपए उसके प्रचार पर खर्च होता है पूरे देश को बेच दिया और फिर भी जूट बोला मेरा क्या है जी हम तो फकीर आदमिये जोला लेके चल पड़ेंगे मैं आप से कहता हूँ हमारे और आपके बच्चों का क्या होगा इसलिए आकरी गुजारिश बहुत कुछ बरबाद हो चुका है निवनतम सहमती पर अधिक्तम एका बनाईए छोड़ दीजिए कुछ चीजों को वो नहीं सुदरेंगी लोग कहते हैं इतने संगठन हो गए अरे भाई सदियों की भूकी नसले दोनों हाथों से खाती है इसलिए मैं तो ये खुश होता हूँ कि जितने संगठन हो गए उतनी जगए पर बाते मनाई जा रही है तो एक जुटता मुद्दों पर हो SC, ST, OBC की एक जुटता इस बात में बनेगी कि OBC के घरों में जाकर मुझे भी समझाना है कि भाई, तुमारे जज नहीं तुमारे प्रोफेसर नहीं तुमारे डॉक्टर नहीं तुमारे अंबानी अडानी तुमारे घर में नहीं ये उद्योगपती हैं ये तुमारे घर में नहीं तुम्हारे गण में नहीं क्योंकि जाती तुम्हारी OBC थी, जलित का शोषण भी जाती के नाम पर, OBC का शोषण भी जाती के नाम पर, आधिवासियों को जा रहे हिंदू बनाने, बनवासी कहने, आधिवासियों के बीच में राजस्तान पिछले दिनों गया, और वो लोगों की भीड में सबसे केंद्र में जो उन्होंने तस्वीर लगाई थी वो बाबा साथ डक्टर अमबेटकर की लगाई थी तो ये नफरत के उसादागर हमें तोड़ रहे हैं हम मोहबत के लोग हैं हमारे पुरकों के हाथ में कलम और किताब थी हमें भी मोहबत से इस साल बचाए कम से कम उतना भारत बचा लीजिए उतना संविधान बचा लीजिए उतना मंडल कमिशन की रिपोर्ट बचा लीजिए जतना हमें विरासत में विला वरना आने वाली पीडियां जब हमसे पूछेंगी यह सब कुछ हो रहा था तो तुम क्या कर रहे थे मैं कम से कम सुकून से कह सकूँगा कि बिना अपने नौकरी की चिंता किये बिना बुल्डोजर की चिंता किये बिना जेल की चिंता किये हम को जुनूनी लोगों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर इस मुल्क के आईन इस मुल्क के दस्तूर और इस मुल्क के मंडल कमिशन को बचाने के लड़ाई लड़ रहते बहुत बहुत धन्यवाद जै भीम, जै मंडल, सम्विधान संदाबाद उल्गुलान संदाबाद, इंकलाब संदाबाद करें